Dosto Aaj Ki Is Video Me हम बात करेंगे Birth Certificate आप कैसे बना सकते हैं, यानी janam praman patra आप कैसे बनाएंगे, जिसकी कंप्लीट प्रोसेस इस वीडियो में लाइव दिखाने वाले हैं। janam praman patra एक ऐसा दस्तावेज है जो लगभग बच्चे का जब भी जन्म होता है किसी हॉस्पिटल में तो उसको उसी हॉस्पिटल से उनका janam praman patra इशू करके दे दिया जाता है। लेकिन कई बार क्या होता है कि बच्चे का जन्म उनके घर पे होता है, जिस कारण से उनका janam praman patra नहीं बन पाता है। तो जिसके लिए आप जो है ऑनलाइन ही रजिस्ट्रेशन कर सकते हैं, जिसकी कंप्लीट प्रोसेस आपको दिखाने वाले हैं। आपको एक चीज़ क्लियर कर दे, कई सारे ऐसे व्यक्ति होते हैं जो janam praman patra किसी दुकान से या किसी साइबर कैफे में जाकर बनवा लेते हैं, जो कि हाथों हाथ बना दी जाती है। आजकल इतना फ्रॉड हो चुका है कि janam praman patra दो मिनट भी नहीं लगता। इस वीडियो के नीचे कमेंट बॉक्स में भी आपको कोई कमेंट करेगा, कहेगा कि हम आपको janam praman patra पाँच मिनट में आप बना देंगे, आप इस नंबर पे मैसेज करें। तो कभी भी वैसे लोगों पे ध्यान नहीं देना है। janam praman patra बनाने की जो लीगल प्रोसेस होता है, जो ओरिजिनल जो मेथड होता है, उसी को आप अपनाएं, जिससे आपका होगा क्या कि janam praman patra सही भी रहेगा। थोड़ा सा समय लगता है, परेशानी होती है, लेकिन वो आपका janam praman patra वैलिड माना जाता है, कहीं भी आप इसका उपयोग कर सकते हैं। तो इस वीडियो में जो प्रोसेस बताएंगे ये बिल्कुल जेन्युइन प्रोसेस बताएंगे, जिस प्रोसेस को अपनाकर आप janam praman patra को बना सकते हैं। अब चलते हैं अपने स्क्रीन पर और सारी जानकारी को स्टेप बाय स्टेप आपको दिखाते हैं कि कैसे janam praman patra के लिए ऑनलाइन पंजीकरण करना है और कैसे इसको आप बना सकते हैं।
जन्म एवं मृत्यु प्रमाण पत्र बनाने के लिए सबसे पहले आपको आना होता है बर्थ एंड डेथ रजिस्ट्रेशन के ऑफिशियल Website पे। इसके लिए आप अपने मोबाइल या लैपटॉप में जो भी ब्राउजर है उसे ओपन करेंगे, गूगल में सर्च करना है Online Update STM। जैसे ही आप इतना लिखकर सर्च करते हैं आपके सामने online update S T M dot in का Website मिलता है, जिस पर क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद यहाँ पर एक ऑप्शन सर्च का मिलता है, जिसमें आपको लिखना है janam praman patra online और सर्च वाले विकल्प पर क्लिक करेंगे तो आपके सामने एक डिटेल आर्टिकल आ जाएगा कि janam praman patra online कैसे बनाए, जिस वाले विकल्प पर क्लिक करना है, जहां पर आपको सारी जानकारी समझाई गई। इसका लिंक हम डायरेक्ट वीडियो डिस्क्रिप्शन में दे दिए हैं, जिस पर क्लिक करेंगे आप यहाँ पर आ जाएंगे online update S T M dot in वाले लिंक पर, जिस पर क्लिक करेंगे तो ये आर्टिकल आपके सामने खुलकर आता है, जहाँ पर janam praman patra क्या है, इसका क्या लाभ है, साथ ही इसको कैसे आप बना सकते हैं, उसकी पूरी स्टेप बाय स्टेप प्रोसेस बताई गई है। इसके अलावा भी आप देखेंगे तो किसी का अगर janam praman patra सुधार करना है तो वो कैसे करेंगे, वीडियो के साथ आपको मिलेगा। उसके अलावा आपको चेक करना है कि आपका janam praman patra असली है या नकली है, जिसको भी आप यहाँ से चेक कर सकते हैं। उसके अलावा किसी भी उम्र के अगर आप व्यक्ति है उसका बनाना चाहते हैं तो कैसे बना सकते हैं, वो सारी वीडियो आपको इस Website पे आपको मेंशन कर दी गई, जहां से आकर आप बारीकी से समझ सकते हैं। janam praman patra बनाने के लिए डायरेक्ट इंपॉर्टेंट लिंक वाले सेक्शन में ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन का विकल्प मिलता है, जिस पर क्लिक करना है। अगर इस Website पे इससे पहले कभी भी आपने आया था और अपना रजिस्ट्रेशन किया था तो डायरेक्ट अपना जो यूजर आईडी पासवर्ड डालकर लॉगिन कर सकते हैं, कैप्चा डालकर। अगर पहली बार इस साइट पे आ रहे हैं तो एक ऑप्शन मिलता है जनरल पब्लिक साइन अप का, जिस पर आपको क्लिक करना है, जहां पर आपके सामने एक रजिस्ट्रेशन फॉर्म खुलेगा जिसमें बेसिक जानकारी डालना है, जिसमें सबसे पहले आपको एक यूजर नेम बनाना होगा। यूजर नेम में आप चाहे तो अपना नाम और कोई भी एक डिजिट आप इस प्रकार आप बना सकते हैं, कोई सिंबल आप दे सकते हैं। आप अपना ईमेल आईडी को डालेंगे, मोबाइल नंबर को डालेंगे। तो अब यहाँ पर देखेंगे date of occurrence of event के सेक्शन में आप जब क्लिक करेंगे तो आपके सामने एक कैलेंडर आता है, जहाँ पर बच्चे का जो भी जन्म हुआ होगा, जो भी साल होगा वो साल यहाँ से आप सेलेक्ट करेंगे, जो मंथ होगा मंथ सेलेक्ट करेंगे और जो डेट होगा वो डेट आप यहाँ पर सेलेक्ट करेंगे। फिर यहाँ पर देखेंगे आपका जो भी राज्य होगा, अब सबसे पहले आपको यहाँ से अपना स्टेट को चुन लेना है। फिर जो भी जिला होगा, जिला का नाम मिलेगा उसको चुनेंगे और देखेंगे यहाँ पर आपका जो भी सब डिस्ट्रिक्ट होगा जिसको यहाँ से आप चुन लेंगे। फिर आपका जो विलेज टाउन होगा उसका लिस्ट खुल जाएगा, आप यहाँ से उसको चुनेंगे और फिर यहाँ पर आप देखेंगे आपका रजिस्ट्रेशन यूनिट है वो ऑटोमेटिक आ जाएगा, यहाँ से आप देख लेंगे। फिर नीचे कैप्चा कोड आपको मिलता है जिसको डालना है और एक ऑप्शन मिलता है रजिस्टर का जिस पर क्लिक करना है। इस प्रकार देखेंगे एक मैसेज आएगा thank you for registering, यानी आपका रजिस्ट्रेशन कंप्लीट हुआ है। और यहाँ पर बोला जाता है कि ईमेल आईडी पर आपका एक्टिवेशन जो यूजर आईडी है वो भेज दिया गया होगा। आप सिंपली यहाँ पर क्लिक here login वाले पेज पे आप क्लिक करेंगे तो देखेंगे आप मेल को अपना चेक करेंगे, जो आपको यूजर आईडी पासवर्ड मिला होगा उसको डालेंगे, कैप्चा को डालेंगे, डायरेक्ट आपको लॉगिन करना है। इस प्रकार देखेंगे एक आपको मेल आता है जिस पर आपको क्लिक कर लेना है और यहाँ पर देखेंगे एक लिंक आपको भेज दिया गया है जिस पर क्लिक करके आप अपना जो आईडी है उसको एक्टिवेट कर सकते हैं और ऊपर में ही आपका यूजर आईडी भी मिल जाता है जिसको आप यहाँ से ही कॉपी कर सकते हैं। डायरेक्ट आप जब इस लिंक पे क्लिक करेंगे यहाँ पर रिडायरेक्ट करेगा। आप सबसे पहले यूजर आईडी को यहाँ पर डालेंगे, जो पासवर्ड बनाना चाहते हैं उसको डालेंगे, फिर उस पासवर्ड को कंफर्म करना है। पासवर्ड बनाते समय ध्यान रखिए एक आपको बड़ा अक्षर का उपयोग करना है, फिर आपको छोटा अक्षर का उपयोग करना है, फिर आपको क्या करना है, कोई भी एक सिंबल जैसे एट the rate हच इस प्रकार कर देंगे, फिर आपको अंक देना है, इस प्रकार का पासवर्ड बनाना है। उसके बाद ही आपको इस कैप्चा कोड को डालकर नीचे में एक ऑप्शन मिलता है सबमिट का, जिस पर क्लिक करना है। उसके बाद यहाँ पर देखेंगे आपका user ID password successful update होता है। अब आपको यूजर आईडी डालना है, जो नया पासवर्ड बनाया है उसको डालना है, कैप्चा को डालना है, लॉगिन पर क्लिक करना है। लॉगिन करने के बाद इस प्रकार का इंटरफेस आएगा जहां पर कई सारे ऑप्शन मिलेंगे। यहां पर एक ऑप्शन आपको मिलेगा बर्थ का और नीचे में एक ऑप्शन मिलेगा ऐड बर्थ रजिस्ट्रेशन, जिस पर आपको क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद आपके सामने बर्थ रजिस्ट्रेशन का जो फॉर्म है, रजिस्ट्रेशन फॉर्म खुलता है, जिसको आपको ध्यानपूर्वक भरना होगा। सबसे पहले आपको प्राइमरी लैंग्वेज आपको चुनना है, हिंदी या इंग्लिश में आप फॉर्म को अप्लाई करना चाहते हैं। उसके बाद यहाँ पर देखेंगे सेकेंडरी लैंग्वेज आप यहाँ से चुन सकते हैं, अन्यथा नहीं चुनना है तो नन वाले विकल्प पर भी आप क्लिक कर सकते हैं। उसके बाद यहाँ पर आपसे पूछा जाता है कि अगर आपके पास कोई फॉर्म नंबर है तो आप यहाँ पर डाल सकते हैं, नहीं है तो यहाँ पर आपको बोला जाता है कि कोई भी आप नंबर यहाँ पर डाल सकते हैं, आप अपने अनुसार डाल दीजिएगा। रिपोर्टिंग जो डेट है यानी किस डेट को आप इस फॉर्म को अप्लाई करते हैं वो डेट आपको देखने को मिलता है। अब यहाँ पर कुछ इन्फॉर्मेशन पूछी जाती है, जैसे बच्चे की जो सूचना है तो बच्चे का जो जन्म है कब हुआ था वो डेट आप यहाँ से सेलेक्ट करेंगे, कैलेंडर मिल जाता है, आप यहाँ से वो डेट मेंशन कर देंगे। बच्चे का जो भी लिंग होगा, पुरुष, बच्चा लड़का है लड़की है, उसकी जानकारी आप यहाँ से पुष्टि करेंगे। फिर आपको नीचे आना है, उसका जो भी नामकरण हुआ होगा, क्या उनका फर्स्ट नेम है वो डालेंगे, मिडिल नेम जो होगा डालेंगे और लास्ट नेम जो होगा यहाँ पर डालेंगे। कई केस में क्या होता है कि बच्चे का नामकरण नहीं हो पाता है, उस केस में आप इसको ब्लैंक छोड़ सकते हैं, क्योंकि क्लियर देखेंगे जहाँ पर इस प्रकार स्टार लगा हुआ है वो डिटेल आपको डालना है, बाकी डिटेल को आप चाहे तो इसको ब्लैंक छोड़ सकते हैं। उसके बाद उनका जो आधार कार्ड नंबर होगा नहीं, अगर है तो आप मेंशन करेंगे, अन्यथा इसको ब्लैंक छोड़ेंगे। नीचे आएंगे, यहाँ पर देखेंगे जन्म का स्थान पूछा जाता है कि बच्चे का जो जन्म हुआ है वो घर पे हुआ है, तो यहाँ पर आपको हाउस वाले विकल्प पर चुनना है। और जो एड्रेस उनका प्रॉपर होगा बिल्डिंग का, जिस घर में बच्चे का जन्म हुआ होगा, बिल्डिंग नंबर, उसका नाम आप मेंशन करेंगे, हाउस नंबर है तो उसको मेंशन करेंगे, साथ ही गली नंबर जो होगा मेंशन करेंगे, लोकेलिटी पोस्ट ऑफिस को मेंशन करेंगे। उसके अलावा यहाँ पर आपका स्टेट सेलेक्ट रहेगा, डिस्ट्रिक्ट रहेगा, सब डिस्ट्रिक्ट रहेगा और आपका विलेज रहेगा, पिन कोड को यहाँ पर आपको मेंशन कर देनी है। नीचे आएंगे तो यहाँ पर फादर का डिटेल मेंशन करना है, फादर का first name, middle name, last name आपको देना है। और जो नाम आप यहाँ पर डालेंगे वो हिंदी में भी आपको डालना पड़ता है। जैसे अगर मान लीजिए हम यहाँ पर कोई नाम डाले हैं तो यहाँ पर जैसे ही स्पेस डालेंगे तो हिंदी में ऑटोमेटिक नाम आ जाता है। माता जी का जो नाम होगा उसको यहाँ पर मेंशन करना है, इंग्लिश में लिखेंगे, हिंदी में नाम आ जाएगा। उसके बाद यहाँ पर देखेंगे बच्चे का जन्म के समय माता पिता का पता पूछा जाता है। जैसे अगर मान लीजिए बच्चे का जिस समय जन्म हुआ था, माता पिता अगर इंडिया में ही थे तो इन इंडिया को ही सेलेक्ट रहने देना और, और माता पिता का जो फुल एड्रेस होगा वो यहाँ पर आपको मेंशन कर देनी है। फिर उनका राज्य आपको सेलेक्ट करना है कि जब जन्म हुआ था बच्चे का उस समय उनके माता पिता कहाँ थे वो आप जानकारी मेंशन करेंगे। उसके बाद आपको नीचे आना है, फिर माता पिता का जो एड्रेस होगा वो आप यहाँ पर आप मेंशन कर देंगे। नीचे आप देखेंगे एक ऑप्शन मिलता है सूचनादाता, यानी जो लोग इन janam praman patra को बना रहे हैं यहाँ पर उनकी जानकारी आपको देनी है। हो सके उनके माता पिता बनवा रहे हैं तो उनकी जानकारी होगी। यहाँ पर अगर मान लीजिए आपने ऊपर जो डिटेल आपने दिया है अस्थायी पता और जो सूचनादाता का पता दोनों अगर सेम है, उनके माता पिता ही इसका डिटेल फिल कर रहे हैं तो यहाँ पर टिक करेंगे, डिटेल आ जाएगा। अगर अलग अलग है तो सिंपली यहाँ से अनटिक करेंगे और डिटेल को आप मैनुअली आप यहाँ पर फिल कर देंगे। नीचे आपको आना है, एक ऑप्शन मिलता है सेव का, जिस पर क्लिक करना है। अब आपको रिडायरेक्ट करेगा अगले पेज पे, जहाँ पर देखेंगे टाउन विलेज का जो डिटेल है, जो कि माँ का निवास शहर या गांव है, वो आपको बतानी है।
आपसे पूछा जाता है कि क्या आप शहरी क्षेत्र में रहते हैं या ग्रामीण क्षेत्र में, तो उसकी जानकारी आप मेंशन करेंगे। फिर नीचे आना है, पिता और माता की सूचना आपको पूछी जाती है कि माता पिता का धर्म कौन सा है, किस धर्म से वो बिलोंग करते हैं, पिता की जो शिक्षा है वो कहाँ तक है, वो शिक्षित है या शिक्षित है या उनकी पढ़ाई मैट्रिक तक हुई है, मिडिल तक हुई है, प्राइमरी तक हुई है, तो ये आप अपने अकॉर्डिंग जानकारी को मेंशन करेंगे। पिताजी का क्या पेशा है, वो क्या करते हैं, यहाँ से आप बता सकते हैं। इनमें से अगर किसी भी प्रकार के काम करते हैं तो। उसके बाद आपको नीचे आना है। इसी प्रकार माता जी का जो भी शैक्षणिक योग्यता होगी उसकी जानकारी भरेंगे। माता जी की जो ऑक्यूपेशन है, क्या करती है, उसकी जानकारी मेंशन करेंगे। फिर अदर इंफॉर्मेशन में आप आएंगे तो यहाँ पर बोला जाता है कि माँ की उम्र जो पहली शादी के समय क्या थी, यानी शादी जिस समय उनकी हुई थी तो उस समय उनकी उम्र क्या रही होगी, वो जानकारी आप यहाँ पर मेंशन करेंगे। उसके बाद बोला जाता है कि माँ की उम्र जो है इस जन्म के समय कितना है, तो उसकी जानकारी आप यहाँ पर मेंशन करेंगे। फिर यहाँ पर देखेंगे अगर उस मम्मी के पास पहले से भी अगर कोई बच्चा है तो आप वहाँ पर ये दूसरे नंबर पे बच्चा है तो सेकेंड आप सेलेक्ट करेंगे। अगर फर्स्ट बच्चा ही है तो आप फर्स्ट को यहाँ पर चुन सकते हैं। यहाँ पर पूछा जाता है डिलीवरी के समय कुछ जानकारी आपसे पूछी जाती है, जैसे बच्चे का जो जन्म हुआ है किसी रिश्तेदार या अन्य जगहों पे हुआ है या डॉक्टर या नर्स के पास हुआ है हॉस्पिटल में, या जो परंपरागत तरीके होते हैं उस तरीके से हुआ है, तो वो आप अपनी जानकारी को यहाँ से आप फिल करेंगे। फिर यहाँ पर आप देखेंगे कुछ जानकारी पूछी जाती है, डिलीवरी मेथड आपसे पूछा जाता है कि नॉर्मल ही हुआ है तो आप यहाँ पर नॉर्मल को चुनेंगे। उस समय आपसे बोला जाता है कि जन्म के समय बच्चे का जो वजन था वो कितना था, वो जानकारी को मेंशन करेंगे। और यहाँ पर बोला जाता है कि कितने हफ्ते की प्रेगनेंसी थी, तो उसकी जानकारी भी आप यहाँ पर मेंशन करेंगे। फिर आप नीचे आएंगे, यहाँ पर अगर आप कुछ रिमार्क देना चाहते हैं तो दे सकते हैं, अन्यथा इसको ब्लैंक छोड़ेंगे क्योंकि ये स्टार मार्क नहीं लगा हुआ है। फिर अपने डिटेल को यहाँ से सेव करेंगे। अब यहाँ पर आपको एक रिपोर्टिंग जो फॉर्म आता है जिसको भरना होगा, जिसका लिंक हमने दे दिया है, इस प्रकार का फॉर्म आता है जिसको भरकर अपलोड करेंगे और सेव वाले विकल्प जो मिलता है यहाँ पर, जिस पर आपको क्लिक करना है। उसके बाद फिर से आपको अपना आईडी पासवर्ड डालकर इसको यहाँ पर कैप्चा को डालकर लॉगिन पर क्लिक करना होगा। फिर यहीं पे आप देखेंगे बर्थ वाले पे आएंगे, एक ऑप्शन मिलता है प्रिंट रिपोर्टिंग का, जिस पर आप क्लिक करेंगे तो इस प्रकार आपका जो रिपोर्टिंग फॉर्म है वो खुलकर आएगा, जिसमें आपने जो भी जानकारी फिल किया होगा सभी जानकारी आपका मेंशन होगी। और साथ ही यहाँ पर देखेंगे, अब इस फॉर्म में आप देखेंगे क्लियर यहाँ पर लिखा हुआ है कि आपका जो सिग्नेचर होगा वो थंब वाला होगा, ये उनका होगा जो बच्चे के माता या पिता होंगे उनका होगा। अब यहाँ पर नोट में आप देखेंगे क्लियर लिखा हुआ कि इस फॉर्म को आपको प्रिंट करके इसको रिपोर्टिंग करवाना होगा, जो कि आपका पूरा डिटेल मेंशन है कि आपका जो भी रजिस्ट्रार होगा। जैसे अगर मान लीजिए आप ग्रामीण क्षेत्र से आते होंगे तो ग्रामीण क्षेत्र में जो आपके पंचायत सचिव होते हैं या, या आपके पंचायत में एक आरटीपीएस काउंटर होंगे जहां पर आपको इस फॉर्म को सबमिट करना होगा। सबमिट करते समय माता पिता के आधार कार्ड इसमें देना होगा। अगर आपने जो रिपोर्टिंग फॉर्म भरा होगा वो फॉर्म को लगाना होगा। तो इस सभी दस्तावेजों को लेकर आपको वहां पर सबमिट करना है। आपकी डॉक्यूमेंट जो भी होगी उसका जांच की जाएगी। अगर आप सही पाए जाते हैं तो आपके बच्चे का जो जन्म प्रमाण पत्र है वो इशू कर दिया जाता है और वहीं से आपको ऑफलाइन माध्यम से भी आपको इसको प्राप्त कर दिया जाता है। ऑनलाइन डाउनलोड करने का भी लिंक हम आपको उपलब्ध करा देंगे उसी Website पे, जिसका लिंक हमने video डिस्क्रिप्शन में दिया है, जिस पर भी क्लिक करके आप देख सकते हैं।
दोस्तों अभी आपने देखा जन्म प्रमाण पत्र कैसे बनाई जाती है, जिसकी कंप्लीट प्रोसेस हमने आपको इस video में बताया। अगर मान लीजिए आपका उम्र 18 साल से अधिक हो चुका है या 1 साल से अधिक हो चुका है, तब आप बनाना चाहते हैं तो उससे कैसे बनाएंगे वो video यहाँ पर मिल रहा होगा। अगर आपको चेक करना है कि आपका जन्म प्रमाण पत्र नकली है या असली है, वो video आपको यहाँ पर मिल रहा होगा, क्लिक करके देखिएगा। Video कैसा लगा कमेंट करके आप ज़रूर बताएं। Video देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।